जल्दी से जाएं शब्सक्राइब करें तो देखें सबसे पहले वीडियो को इस्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को बहुत ही महतपुन जानकारी देना चाहूँगा याद रखिएगा आप लोगों के लिए ये जो सब्ता है अत्यांता महतपुन है जो चार जुलाई से प्रारंब हो रहा है मतलब आज के दिन से प्रारंब हो रहा है और आप देखेंगे कि बहुत सारी वेकेंसियां वित्युभाग से स्विक्रित किया जा रहा है कंटीनियू और आने वाले टाइम में भी बहुत जाना मात्र में होगा और इसी के साथ कुछ नई वेकेंसियां भी आपको देखने को मिलेगी तो ये एक बहुती सांदार और पॉजिटिवनी सबसे पहले ये है दूसरी और बहुती महतपूंट खबर जो डेंटल सर्जन से संबंधित जो आ रही है खबर हाई कोट में ये केस लगा हुआ था और इसका जो एक्जाम है वर्तमान में 15 जुलाई 2022 को है उसी के सांस साथ आप देखेंगे जो परिवहन विभाग से संबंधित है छेतरी परिवहन अदिकाली उसका भी एक्जाम 15 जुलाई को है CGPAC का तो जो डेंटल सर्जन के जो 40 पर निकले हुए है उसमें देखिएगा हाई कोट ने क्या टिप पणी किया है जरा देखें चसा कि आपके इसकिन पर शोग हो रहा होगा यहां पर बताया गया है सबसे पहले कि PSC दौरा डेंटिस्ट के पदो पर सिधी भरती के लिए ली जाने वाली परिक्षा में कारे अनुभव के अधार पर अत्रिक अंक दिये जाने की याचिका में हाई कोट ने सुनवाई हुई और समीदा पदो पर कारेरत डेंटल सर्जनों के दौरा 15 जुलाई मतलब वह भरती प्रक्रिया जैसे संपन होगी उसके पहले वीभाग को ये नीर्ण लेना है कि कितना नंबर बोनस देना है साथ में बताया गए कि 36 गर्लोग से वायोग द्वारा 9 परवरी 2022 को डेंटल सर्जन के 44 पदों पर सिधी भरती है तो विग्यापन प्रकाशित कराया गया था जिसमें वांचीत योग्यता के अधार पर सम्वीदा में कारत विभिन नजीलों के डेंटल सर्जन द्वारा आवेदन प्रपत प्रस्तुत किये गये थे तत्पस्चा 6 जुन 2022 को एक जो सुद्धी पत्र के माध्यम से परिक्षा के अंक वित्रन की जानकारी प्रदान की गई थी जिसमें सम्वीदा कर्मियों को उनके कार अनुभाव के अधार पर कोई भी प्रात्मिक्ता नहीं दी गई जबकि उनके कार अनुभाव की अधी कोरोना काल को मिला कर भी नौ से दस वर्स की हो चुकी है यहाँ पर बताया गया कि कुछ लोग फिर इससे वैथित हुए और फिर वो हाई कोट गया जो बताया गया अधिवक्तन के माध्यम से रिट लगाया गया उसमें बताया गया कि 36 गण मंत्राले के स्वास्तवें परिवार कर लिया द्वारा ही जुन 2018 में इसी तरह चिकिस्ता अधिकारियों की सीदी भर्ती के लिए जारी विज्यापन में कारे अनुबाव के अधार पर बोनसंग प्रदान किये गयते जो की समीदा में कारे रत थे इसके अलावा मध्यप्रदेश मतलब MPPSC में होमियोपेटिक चिकिस्ता अधिकारी और डेंटल सर्जनों की सीदी भर्ती वाले कई मामली इसी तरह से प्रकासित विज्यापनों में आयोजीत परिक्षा में समीदा पर कारे रत डेंटल सर्जनों और चिकिस्ता अधिकारियों को उनकों के कारे नुबाव के अधार पर बोनसंग प्रदान किया जाता है यहाँ पे यही सब पुरा मामला बताया गया और उसके बाद फिर हाई कोट ने डिसीजन दिया कि भई आप जो मंत्राले और विभाग को कि आप लोग भरती प्रक्रिया पहले चालू करने से पहले ही आप लोग पहले निर्णा ले ले लिजिएगा कि किसको कितना नंबर देना है कितने अनुभाव वालों को तो यह उनकी मांग थी जो समीदा में कारे रत डेंटल सर्जन है जा कि देखिए मैंने आपको कुछ दिनों पहले बताया था कि CGPHC में बहुत सारी वेकेंसिया आई हैं स्याहक संचालक के पदों पर पर परन्तु CGPHC की बहुत सारे प्रोटोकॉल होते हैं जिसके सम्मद में हम आपको बता नहीं पाते इसी वज़ेसे जैसे ही जो प्रोटोक जानकारी से नहीं आते किसी में रोष्टर प्रनाली का कुछ दिक्कत होता है किसी में सिलेबस का दिक्कत होता है किसी में और कुछ भरती नियम प्रती प्रक्रिया का जो है वो डिफाइन नहीं होता वो परिभाशित नहीं होता तो इस चक्कर में क्या होता है कि विभाग त लेकिन उसकी पूरी जानकारी जब तक नहीं देगा भी भाग, तो चाहे वो CGPACO या CGVYAPOM कोई भरती नहीं करा पाएगा, और होता यह है कि जब आधी अधूरी जो वेकेंसी की जानकारी आई है और उसका वेकेंसी निकाल लेती ही कोई संस्था, चाहे वो CGPACO या CGVYAPOM, औ और बाद में ऐसा होता है कि कुछ तकनीकी तूटी की वज़ा से ही, जो है कहीं न कहीं वो केस जो हाई कोर्ट में चला जाता है, कभी दिक्कत, जैसी सिलेवस्क में कोई चेंजेस होता है, तो उस चक्कर में दिक्कत हो जाती, तो यहाँ पे जो संस्था होती है, उस पर उं दोनों ही एकदम सतर्क हो गए है और जब तक पूरी चीजे नहीं आ जाती तब तक वेकेंसी नहीं निकालते हैं भले उनके पास मांग प्रस्ता आवाज आते हैं कि इतनी भरती पर लेना है इतने पदों पर भरती लेना है वरतमान में डेर सो से अधिक पदों पर सीजी पीएसी के पास पद पड़े हुए है बहुत सारे सायक संचालक के लेकिन वो निकाल इसलिए नहीं रहे है कि किसी का सिलेबस कम्प्लिट नहीं है तो कोई आयू सीमा से संबंधित प्रॉब्लम है किसी का कुछ तो इसी वज़ा से यहां पे वेकेंसिया आना तो तरह है और बहुत सारी वेकेंसिया अब होते है कभी 40 पद, 25 पद, 32 पद, 65 पद, 80 पद इस वज़ागर से बहुत सारी वेकेंसिया परनतो जैसे जैसे उनको प्रस्ताव मिलते जाएंगे CGPSC कंटिन्यू आपको लोगों के लिए वेकेंसिया निकालते जाएगा यहां पे देखिए आप किश्किन पर जो रहा होगा यहां पर बताया गया है कि विभागों की लापरवाही PSC कारेले से लौट रहे भरती परिक्षा के परस्ताव यहां पर बताया गया है कि राज्य के विभीन्न विभागों में भरती परिक्षा के परस्ताव तो मिल रहे है लेकिन अपसरों परिक्षाएं नहीं हो पा रही है, राज्य लोक्सेव आयोग के पास कई भरते परिक्षाओं के प्रस्ताव है, विभागों की ओर से अपूर और गलत जानकारी देने के कारण पीएसी मंजूरी में इन प्रस्तावों को लोटा रहा है, परिक्षा के लिए विध्यापन जारी नहीं कर पा रहा है अगर हम ताजे मामले की बात करें तो आपको मालूम होगा कि पिछले साल 595 प्रोफेसरों के पदों की जो भरती का प्रस्ताव आया हुआ था लेकिन उसकी अधुरी जानकारी है जिसकी वज़े से उसको वापस लोटा दिया गया इसी तरह वन विभाग की भी तुरुटी पॉर्ण जानकारी के चलते मामला कोर्ट पहुझ गया वहीं संस्कृति एवं पूरातत्व विभाग याद रखिएगा यहां पे संस्कृति और पूरातत्व विभाग भी पांच अपसरों की भरती की प्रक्रियत थम गई यहां पे सहायक संचालक के पांच उसका प्रोसेस आगे बढ़ा है तो जैसी कि यहां पे सबसे पहला केस अगर हम बात करें तो आयू को लेकर थी भ्रमित करने वाली जो प्रोफेसरों के 595 पत थे दूसरा था संस्कृति विभाग जो दूसरा केस था वो संस्कृति विभाग में नियम भेजा और पाठ्ठे विभाग के संचालक से अगर बात हुआ तो फिर उन्हों बताया कि भई पाठ्ठेक्रम बन गया है अब हम जल्द भेज रहे आयोक को याद रखिएगा समीधा अपसरों के जो भरोसे वह संस्कृति विभाग चल रहा है और याद रखिएगा संस्कृति विभाग में भी अ पर असा लेट चल रहा था तीसरा केस है वर्सों से अटकी नियुक्ति यहां पर देखिएगा बताया गया है कि वही जो वन वाला विभाग वाला जो मामला था उससे संब्द में बताया गया है साथ मेरी की यह बताया गया है डेड़ सोसे अधीक पदो की मामलों पर विभाग के पास मांग पतर तो है लेकिन समय पर जानकारी नहीं मिलने से भरतियां लटकी हुई है तो सभी विभागों से मेरा आगरा है कि जब आप जो भी भेशते है पदो की जानकारी या पदो से संबंधित भरती का प्रस्टाव भेशते है तो आप लोग क्रिप्या करकि एक बार में तीदा तीदा भेजा करिएगा इससे होता यह है कि इतनी बार जो पत्रा चार होते है और उसमें जो वक्त लगता है इससे समय का जो दूर्पियों होता है तो सही समय पे सही जानकारी सटिक तरीके से भेजिये सभी विभागों से मेरा अनुरोध है यही आप सभी को एक जानकारी देना था कि वहीं देखिए CGPSE में वेकेंसियों की भरमार है और आने वाला सप्ता आने वाला दीन आने वाला जो महिना है आप सभी के लिए अत्तिमाद पोन है बहुत ही सांदर तरीके से त्यारी करिएगा यही एक positive news देना देना था आशाकर तों वीडियो अच्छा लगाओगा अगर वीडियो आप सभी को अच्छा लगाओगा तो आप इसे जाना से जादा लोगों तक शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब जरूर करें ततर वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी श्वस्त रहें, मस्त रहें और पॉजिटिव है